नमस्कार, मैं श्वेता और आप देख रहे हैं News4Nation. बाहुबली आनंद मोहन की रिहाई को लेकर मुख्यमंत्री नीतीश कुमार और bihar के डिप्टी CM Tejashwi Yadav चारों तरफ से घिरते हुए नजर आ रहे हैं। जहां एक ओर mayawati ने भी ट्वीट करके इस बात को लेकर मुख्यमंत्री नीतीश कुमार पर आपत्ति जताई थी। उन्होंने कहा था कि दलित के विरोधी हो गए हैं मुख्यमंत्री नीतीश कुमार। एक मासूम की हत्या कर दी जाती है और उस हत्यारों को अब छोड़ दिया जा रहा है। वहीं आपको बताते चलें कि जब से आनंद मोहन की रिहाई की बात आई है तब से मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के लिए कहीं ना कहीं ये बात गले की हड्डी बन गई है। ना ही उन्हें निगलते बननी जा रही है, ना ही उन्हें उगलती बनी जा रही है। आपको बताते चले कि आनंद मोहन के ऊपर जी कृष्णैया की हत्या का मामला था, जहां उन्हें उम्र कैद की सजा हुई थी, जिस पर उम्र कैद की सजा हुई थी, लेकिन आनंद मोहन के बड़े बेटे की सगाई हो रही है, जहां उनकी शादी भी होने वाली है और आनंद मोहन पैरोल पे अभी छूटे हुए हैं। इसी बीच मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के द्वारा ये फैसला लिया जाता है कि आनंद मोहन जो अब हैं, उनकी जो सजा है वो अब खत्म हो जाएगी और वो खुले आकाश में अब अपनी जो सांसें हैं वो ले सकते हैं। जिसके बाद अब लगातार विपक्ष जो है मुख्यमंत्री नीतीश कुमार को घेरते हुए नजर आ रही है। बाहुबली और पूर्व सांसद आनंद मोहन के जेल से रिहाई का प्रसंग धीरे धीरे राजनीतिक रंग पकड़ता जा रहा है। दलित और बेहद गरीब परिवार से आने वाले गोपालगंज के पूर्व डीएम जी कृष्णैया की बर्बरता से हत्या के दोषी आनंद मोहन की जेल से रिहाई के फैसले ने राज्य से निकलकर देश भर के दलितों को गोलबंद करना शुरू कर दिया है। राजनीतिक रंग में रंगा bihar इस विवाद के बहाने वोट बैंक की दिशा से भी बढ़ने लगा है, जहां एक और राजपूत बनाम दलित की गोलबंदी भी जन के राजनीति परवाने पाने लगी है। हद तो अब ये हो गई कि इस मामले में दलित नेता का विरोधी या समर्थ में नहीं है, बल्कि एससी एसटी आयोग ने भी संज्ञान ले लिया है। पूर्व मुख्यमंत्री जीतन राम मांझी ने आनंद मोहन की रिहाई को लेकर उभरे विवाद पर कहा कि आनंद मोहन अपराधी नहीं है, वो बुरे इंसान नहीं है। वहीं mayawati ने ट्वीट करके मुख्यमंत्री नीतीश कुमार पर निशाना साधा। उन्होंने कहा है कि नीतीश कुमार के द्वारा कानून का संशोधन कर आनंद मोहन को जेल से बाहर जाने का रास्ता खोलना दलित विरोधी और गरीब विरोधी है। वहीं आनंद मोहन की रिहाई को लेकर नीतीश सरकार की पहल जो है एसटी एससी आयोग ने भी बहुत तीखा विरोध किया है। आयोग ने राष्ट्रीय अध्यक्ष इंदु बाला ने कहा है कि bihar सरकार दोषी है, bihar में अपराधी को बचाने के लिए कानून बदल डाला, आनंद मोहन को बचाने के लिए सरकार क्या क्या कर सकती है ये समझ से परे हैं। बहरहाल आनंद मोहन की रिहाई को लेकर जब कानून में संशोधन की बात चली है, तभी यह आरोप राजनीतिक गलियारों में लगने लगा है कि राजपूत वोट बैंक की गोलबंदी को ध्यान में रखकर कानून बदला जा रहा है। लेकिन तब यह किसी को भनक नहीं लगी कि सरकार के इस फैसले पर दलितों की गोलबंदी होनी शुरू हो जाएगी। जाहिर है कि वोट का ही ख्याल अगर राजनीतिक दल करेंगे तो दलित वोट बैंक 16% है। इस बड़े वोट बैंक के आगे नीतीश की सरकार के इस फैसले का प्रश्न चिन्ह खड़ा तो होगा ही। जहां एक और मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के इस फैसले के बाद कहीं ना कहीं ये कहा जा रहा है कि ये फैसला उनके लिए ना तो निगला जा रहा है ना ही उनके लिए उगला जा रहा है। जहां एक और वो आनंद मोहन को रिहा करके कहीं ना कहीं राजपूत वोट बैंक को अपनी ओर खींचना चाह रहे हैं, तो वहीं 16% जो दलित वोट बैंक है, कहीं ना कहीं मुख्यमंत्री नीतीश कुमार भूल चुके हैं कि वो उनके पल्ले से छूट न जाए। फिलहाल इस खबर में इतना ही। और भी न्यूज और अपडेट के लिए देखते रहें News4Nation.